वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, R O A R O P Y Q series में आप सभी का स्वागत है Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services. दोस्तों, आर ओ आर ओ 2023 की परीक्षा की तैयारी के क्रम में हमने पी वाई क्यू सीरीज स्टार्ट की है, जहां पर हम पिछले वर्षों के प्रश्नों को देख रहे हैं और ये हम सब्जेक्ट वाइज लेकर चल रहे हैं। तो अभी लास्ट वीडियो में हमने पॉलिटी को स्टार्ट किया था, पॉलिटी के क्वेश्चन स्टार्ट किए थे, तो आज हम इन्हीं को आगे बढ़ाएंगे और इसको कंप्लीट करेंगे। इसके अलावा प्रीवियस वीडियो आप अगर देखना चाहते हैं जिसमें हमने कई सारे सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिए हैं, लाइक यू पी जी के पढ़ लिया है हमने, और इसके बाद हमने एनवायरनमेंट, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, इन सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चंस को पढ़ लिया, मिसलिनियस के क्वेश्चंस भी पढ़ लिए हैं। तो अगर आप ये प्रीवियस वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल पर प्लेलिस्ट बना दी गई है, अपडेट भी कर दी गई है, तो उसको आप जाकर देख सकते हैं। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़रूर पढ़ लें और सिलेबस के अकॉर्डिंग फिर अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करें। और आपका एग्ज़ाम तो फरवरी में है ही, तो बहुत ही कम समय बचा हुआ है, लगभग एक से डेढ़ महीना ही बचा हुआ है, तो इसका भरपूर प्रयोग करें और इस बार एग्ज़ाम अच्छे से क्लियर ज़रूर कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित अधिनियम में से किसके द्वारा भारत परिषद इंडिया कौशल को समाप्त किया गया? तो भारत परिषद की स्थापना की गई थी, कौन सा अधिनियम था जिसमें इसको समाप्त कर दिया? तो ये था भारत सरकार अधिनियम 1935। 1935 का अधिनियम ऐसा था जहाँ से कई सारे आर्टिकल अभी हमारे जो भारत का संविधान है उसमें भी लिए गए हैं। अगला प्रश्न है, दो सूचियां दी गई हैं, अब यहाँ अनुसूचियां दी गई हैं इसमें, और दूसरी तरफ अनुसूचियों के विषय दिए गए हैं। जैसे सातवीं अनुसूची में क्या है, तीन सूचियां हैं। कल ही एक प्रश्न भी आया था कि तीन सूचियों का वर्णन किस अनुसूची में है, सातवीं अनुसूची में है। तीन अनुसूची, तीन सूचियां कौन कौन सी है, संघ, राज्य और समवर्ती, तो तीसरा हो जाएगा। आठवीं अनुसूची में भाषाओं के बारे में बताया गया है। नवी अनुसूची जो है ये क्या करती है, नवी अनुसूची कुछ अधिनियमों की विधि के बारे में बताती है। और दसवीं अनुसूची में दल बदल है, यानी कि दल परिवर्तन के आधार पर निर्हरता, कि दल परिवर्तन अगर कर लेंगे तो वो कैसे निर्हर हो जाएंगे, यानी कि एलिजिबल नहीं रहेंगे। ये नेताओं के संबंध में या फिर जो भी दल होते हैं राजनीतिक दल, उनके बारे में बताया गया है। तो दसवीं अनुसूची बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है, इसको याद रखना है और ये सारी इंपॉर्टेंट है। अनुसूची बारह ही हैं तो याद कर लीजिए उनके विषय। इसके ऊपर एक पूरा वीडियो भी आ चुका है, तो अगर आप चाहें तो Online Exam Preparation पर देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? प्रावधान दिए गए हैं, नागरिकता, नागरिकता भाग दो में है, सही है। संघ राज्य क्षेत्र भाग सात में है, तो ये तो गलत हो जाएगा। और नगर पालिका भाग नौ में है, निर्वाचन भाग पंद्रह में है, तो ये वाला दूसरा गलत हो जाएगा। जो गलत है हमें वही चुनना है, तो ऑप्शन बी चुन लेंगे।
अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अस्पृश्यता का अंत इसके बारे में किस आर्टिकल में है? अनुच्छेद सत्रह में है, बिल्कुल सही है। गिरफ्तारी एवं निरोध विरुद्ध संरक्षण अनुच्छेद तेईस, धर्म की स्वतंत्रता पच्चीस में है और अल्पसंख्यक के हितों का संरक्षण अनुच्छेद उनतीस में है। तो अगर आपने मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य इनके आर्टिकल याद नहीं किए हैं अभी तक तो जल्दी से याद कर लें, क्योंकि ये प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में, अक्सर पूछे जाते हैं पॉलिटी में, एक ना एक प्रश्न आर्टिकल से मिलेगा ही मिलेगा। तो जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आपको थ्री नाइन्टी फाइव, चार सौ के करीब आर्टिकल, वो सारे याद नहीं करने, लगभग आपको सौ डेढ़ सौ के करीब आर्टिकल तो याद करने पड़ेंगे, सौ तो याद करने पड़ेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, उनको ज़रूर याद कर लें। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, जो गलत है वही चुनना है। अगला प्रश्न यहाँ पर फिर से भाग से संबंधित आ गया। पंचायतें भाग नौ में है, नगर पालिकाएं भाग नौ ए में है, सहकारी समितियों का वर्णन भाग नौ बी में किया गया है और अधिकरण भाग दस में है, तो ये तो गलत हो जाएगा, ऑप्शन डी सही उत्तर चुन लेंगे क्योंकि जो गलत है वही चुनना है। अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं, एक कथन है दूसरा उसका कारण है, बताना है कि सही है या नहीं है, या फिर कथन दोनों सही है, इसका इसकी व्याख्या कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये बताना है। तो पहला कथन दिया गया है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग संसद के कानूनों का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए होता है। दूसरा दिया गया, अपनी कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग करके भारत सरकार राज्यों को आवश्यक निर्देश दे सकती है। तो यहाँ पर दोनों ही कथन सही है और ये इसकी सही व्याख्या भी कर रहा है कि कार्यपालिका शक्ति जो है संसद के कानूनों का अनुपालन करने के लिए सुनिश्चित करने के लिए होती है और जो शक्तियां हैं इनका प्रयोग करके भारत सरकार राज्यों को आवश्यक निर्देश भी दे सकती है। तो दोनों ही सही है और व्याख्या भी कर रहे हैं, इसलिए ऑप्शन ए सही उत्तर चुन लेंगे। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का भाग सोलह किससे संबंधित है? तो भाग सोलह किसके बारे में वर्णन करता है? कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध। तो विशेष उपबंध भी याद रख लें, तो विशेष उपबंध से संबंधित है भाग सोलह। अगला प्रश्न है, धन विधेयक के अतिरिक्त एक विधेयक जो विधानसभा ने प्रथम बार पारित कर दिया हो और विधान परिषद में कितने माह तक पड़ा रह सकता है? तो अगर कोई विधेयक है जो विधानसभा से पारित हो गया हो तो वह विधान परिषद में लगभग तीन माह से ज़्यादा नहीं रह सकता, तीन माह के बाद उसे पारित समझा जाएगा। तो थ्री, थ्री मंथ की ये अवधि होती है। ठीक है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना के संबंध में कथन बताना है, कौन सा सही है? पहला है, कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा की गई थी, तो सेवनटीन सेवेंटी थ्री में ही हुई थी, बिल्कुल सही कथन दिया गया है। दूसरा है, लेमिस्टर इस न्यायालय के प्रमुख, प्रथम मुख्य न्यायाधीश बने थे, तो ये वाला तो गलत हो जाएगा, ये नहीं थे। अब कौन थे ये आपको कमेंट करके बताना है। अगर आपने थोड़ा सा पढ़ा है, ये टॉपिक ही थोड़ा सा पढ़ लिया होगा तो आपको याद होगा, जल्दी से कमेंट करके बताएं।
अगला प्रश्न दिया गया है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद लोकसभा एवं विधानसभा के प्रतिनिधियों को निर्वाचित करने और अर्थात वयस्क मताधिकार का अधिकार प्रदान करने का जो है निर्देश देता है, अधिकार प्रदान करता है। तो ये आर्टिकल 326 है, अनुच्छेद 226 है, जो कि लोकसभा विधानसभा के प्रतिनिधियों को निर्वाचित करने और उन्हें वयस्क मताधिकार का अधिकार प्रदान करने का की बात करता है। 326, अनुच्छेद 326 है। अगला प्रश्न देखिए, कार्यवाहक न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। कार्यवाहक न्यायाधीश कहाँ कहाँ पर नियुक्त होते हैं? तो इनकी नियुक्ति उच्चतम न्यायालय में भी की जाती है और उच्च न्यायालय में भी की जाती है, जिला न्यायालय में नहीं होती है। तो ए और सी सही उत्तर हो जाएंगे। अगला प्रश्न यहाँ पर समितियां और उनके वर्ष दिए गए हैं। इन समितियों पर भी एक पूरा वीडियो आ चुका है Online Exam Preparation पर, तो इसको भी देख लें। अभी एक अपडेटेड वीडियो भी आपको मिलेगा जिसमें जो नई समितियां हैं, पुरानी समितियां हैं, सारी कंप्लीट करवा दी जाएंगी। पी के थुंगन ये कब बनी थी? ये 1988 की है। अशोक मेहता समिति ये 1986 की है, ये 1977 की, कई बार एग्जाम में पूछी गई है, तो इसकी डेट तो अच्छे से याद रखनी है। और बी आर मेहता समिति ये उन्नीस सौ सत्तावन की है और एल एम सिंघवी समिति ये समिति 1986 की है। ठीक है, तो ये समितियां आपको थोड़ा अच्छे से याद कर लेनी है और भी कई सारी समितियां हैं जो पूछी जाती है अक्सर एग्जाम में, सारी आपको करवा दी जाएंगी। अगला दिया गया कौन सा सही सुमेलित नहीं है। अंतर्राज्यीय परिषद 1990 में स्थापित हुआ था, उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे की ही इसकी डेट है, तो ये सही है। राष्ट्रीय विकास परिषद ये गलत हो जाएगा। और केंद्रीय सतर्कता आयोग उन्नीस सौ चौंसठ का है और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग उन्नीस सौ तिरानवे का है, तो ये सही दिया गया है। ऑप्शन बी सही उत्तर चुन लेंगे क्योंकि यही वाला गलत है। इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन जो है, ग्रामीण स्थानीय शासन का पंचायती राज नामांकन किस भारतीय नेता के सुझाव का परिणाम था? ये एम के गांधी के द्वारा सुझावित किया गया था, इन्होंने ही एडवाइस किया था, इनके द्वारा सुझाव दिया गया था। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन में के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो 73 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट क्या कहता है? इसमें पंचायतों को स्वशासन की संस्था स्वीकार किया गया है, बिल्कुल सही है। और इसमें शहरी स्थानीय सरकार को स्वशासन की संस्था स्वीकार किया गया है, तो शहरी वाला नहीं है, ये 73 और 74 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है, तो शहरी वाला जो नगरीय निकाय है 74 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हो जाएगा। ये तिहत्तरवा पंचायतों के बारे में बात करता है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, केवल एक। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के द्वारा अस्पृश्यता की समाप्ति की गई है? तो छुआछूत का अंत या फिर अस्पृश्यता का अंत, अस्पृश्यता की समाप्ति अगर पूछा जाए तो आर्टिकल 17 याद रख लें, अनुच्छेद 17 में है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय संविधान के अंतर्गत आपात की उद्घोषणा का आधार नहीं हो सकता? तो आंतरिक अशांति जो है ये नहीं हो सकता आधार, बाकी युद्ध अगर होता है, बाह्य आक्रमण होता है, तो सशस्त्र विद्रोह होता है, तो इसके आधार पर आपात की उद्घोषणा की जा सकती है, आपातकाल घोषित किया जा सकता है।
अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 170 के अनुसार किसी राज्य की विधानसभा के सदस्यों की न्यूनतम और अधिकतम संख्या क्रमशः हो सकती है। तो यहाँ पर कहाँ कहाँ की पूछी गई है? विधानसभा के सदस्यों की न्यूनतम संख्या हो सकती है साठ और अधिकतम हो सकती है 500, मतलब 500 से ज़्यादा सदस्य नहीं हो सकते और 60 से कम भी नहीं होने चाहिए, ठीक है ना। इसके बाद अगला प्रश्न है, यहाँ पर सूचियाँ दी गई हैं, कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये वाला बताना है। तो केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो उन्नीस का है, केंद्रीय सतर्कता आयोग उन्नीस का है, पिछले वीडियो उसमें भी आया था प्रश्न में। भ्रष्टाचार निरोधक कानून ये उन्नीस सौ पचासी का नहीं है और प्रवर्तन निदेशालय 2000 का है। तो ये वाला सही चुन लेंगे, सी वाला ये गलत है। अब ये कब सही है और इसमें जो भी और चीज़ें आती हैं उन सब की डेट आपको याद कर लेनी है। ये आपका एक्स्ट्रा वर्क है और इसको ही स्मार्ट स्टडी कहते हैं कि ऑप्शन में जो भी चीज़ें दी गई हैं उनको आप पढ़ लें ताकि आपका वो टॉपिक कंप्लीट हो जाए और साथ ही साथ ये टॉपिक भी ज़रूर नोट करते जाएं ताकि ये टॉपिक आपके कंप्लीट हो जाए और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हो सकता है नेक्स्ट एग्जाम में इन्हीं से प्रश्न पूछ लिया जाए। इसके बाद अगला प्रश्न दिया गया है, भारतीय संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, संघ मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी। तो बिल्कुल सही है, जो संघ की मंत्री परिषद होती है लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। संघ के मंत्री प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करेंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, प्रसाद पर्यंत ये प्रधानमंत्री के नहीं होते हैं। ऑप्शन केवल एक वाला सही हो जाएगा, केवल एक सही है, दूसरा वाला गलत दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रशासनिक सुधार आयोग उन्नीस सौ सड़सठ जिसने पहली बार लोकपाल और लोकायुक्त बनाने की संस्तुति की थी, इसके अध्यक्ष कौन थे? इसके अध्यक्ष रहे मोरारजी देसाई। ऑप्शन ए सही उत्तर है। अगला प्रश्न सूचियों से है, सातवीं अनुसूची में क्या है? तो अभी ये पढ़ा ही था कि इसमें सातवीं अनुसूची में क्या है, विधायी शक्तियों का वितरण किया गया है, तीन सूचियां दी गई हैं, संघ, राज्य और समवर्ती, तो तीसरा हो जाएगा। आठवीं अनुसूची में भाषाएं हैं, नौवीं में कुछ अधिनियमों का विधि मान्यकरण है और दसवीं में दल परिवर्तन है। तो ये रिपीटेड प्रश्न है, देख रहे होंगे आप। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के सत्तरवें संशोधन द्वारा भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में जिन दो केंद्र शासित प्रदेशों को भाग लेने का अधिकार है वो कौन से हैं? तो दो केंद्र शासित प्रदेश हैं, दो यूटीज हैं जो कि राष्ट्रपति के चुनाव में भाग ले सकते हैं, ठीक है, बाकी अदर यूटीज को नहीं है अधिकार। तो दिल्ली और पुडुचेरी ये दो यूटीज हैं, इनको याद रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के अंतर्गत सही सुमेलित नहीं है? तो पंचायतें भाग नौ में दी गई हैं, नगर पालिकाएं नौका में है, सहकारी समितियां नौखा में है, अधिकरण भाग दस में, ये वाला गलत हो जाएगा, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, पंचायती राज्य संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थानों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? सही वाला हमें चुनना है। तो इसका प्रावधान संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस घात तीन में किया गया है। दूसरा कथन दिया गया है कि आरक्षण अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस में विनिर्दिष्ट अवधि की समाप्ति पर प्रभावी नहीं रहेगा। तो ऑप्शन ए वाला सही हो जाएगा, केवल एक सही है, दूसरा कथन गलत दिया गया है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के प्राधिकृत हिंदी पाठ को निम्नलिखित संविधान संशोधन में से किसके द्वारा प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया गया है? तो ये फिफ्टी एटवा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था, संविधान संशोधन था उन्नीस सौ सतासी, जिसमें ये किया गया था। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने कुछ प्रश्नों को देख लिया, इसके आगे के प्रश्नों को अगले वीडियो में देखेंगे। यहाँ पर हम सिर्फ रिवीजन कर रहे हैं, पी वाई क्यू लगा रहे हैं, जो भी पी वाई क्यू है, इससे आपको हेल्प ये मिलेगी कि आपको पता चलेगा कैसे प्रश्न आएंगे, एग्जाम का नेचर कैसा होगा। दूसरा, आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ से मिल जाएंगे कि कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़कर ही जाना है, जिनसे प्रश्न एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। तो ये चीज़ आपको यहाँ से, यहाँ से ये प्रॉफिट मिलने वाला है। तो पूरी आप सीरीज़ ज़रूर देख लें अगर आपने नहीं देखी है, और जुड़े रहें लगातार चैनल के साथ। मोर अपडेट के लिए telegram ग्रुप ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। और Study For Civil Services के किसी भी पेड बैच से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं, उन पर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। इसके अलावा आपके लिए Ro Aro 2023 के लिए ऑनलाइन सीरीज़ और ऑफलाइन टेस्ट सीरीज़, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही मोड पर शुरू की गई है Study For Civil Services के द्वारा। तो पहली बार Study For Civil Services की ऑफलाइन टेस्ट सीरीज़ आप सभी लगा सकते हैं। पूरे यूपी को कवर करते हुए ग्यारह सेंटर बनाए गए हैं, ग्यारह सेंटर डिसाइड किए गए हैं। यहाँ पर आपके आठ टेस्ट कंडक्ट करवाए जाएंगे। छः जनवरी से टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे और अट्ठाईस जनवरी तक आठ टेस्ट लगवाए जाएंगे आपके। और इसके रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, तो अगर आप टेस्ट लगाना चाहते हैं तो जल्दी से रजिस्टर करवा लीजिए, क्योंकि सीट्स जो है वो लिमिटेड हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप जाकर टेस्ट लगा सकते हैं। इन्वायरमेंट बिल्कुल एग्जाम की तरह मिलेगा, जैसा भी एग्जाम प्रेशर होता है वो सारा आपको यहाँ पर फेस करने को मिलेगा, ताकि आप एग्जाम में जब जाएं तो आप बहुत अच्छे से अपना परफॉर्मेंस दे पाएँ, उसके लिए आप पहले से ही तैयार हो जाएं। तो ये प्रैक्टिस का आपका पार्ट रहेगा, आप चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं। और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ भी अवेलेबल है, अगर आप कहीं दूर से हैं, यूपी के नहीं हैं, अदर स्टेट से हैं, तो आप हमारी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगी, सारे स्टेप्स मिल जाएंगे, उसको आप फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching this video, thank you so much.